हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ भोली और स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल cook with bholi में। आज हम बनाने वाले हैं palak paneer की बहुत ही टेस्टी सब्जी। तो इसके लिए मैंने एक बंच पालक को धो करके रख लिया है, इस तरह से छन्नी में निकाल करके। और एक कढ़ाई में हम यहाँ पर पानी उबालने के लिए चढ़ा देंगे। तो लगभग ढाई तीन गिलास पानी है ये। और जैसे ही पानी में अच्छे से उबाल आने लगे, हम इसमें जो पालक धो करके रखे उसे डाल देंगे। और लगभग तीन चार मिनट के लिए इसे हमें अच्छे से उबाल लेना है। तो इस तरह से आप एक बार ऊपर नीचे कर लीजिए चम्मच से। और ये देखिए लगभग तीन से चार मिनट के बाद में पालक अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। तो अब हम इसे छन्नी में निकाल लेंगे वापस से। और जैसे ही हम निकालेंगे इसे तुरंत ही ठंडे पानी में डुबो करके रखना है। तो ऐसा करने से इसका जो कलर है वो भी वैसे ही हरा का हरा बना रहता है और ये ओवर कुक भी नहीं होती और जल्दी से ठंडी भी हो जाती है। और अब वापस से हम निकाल करके इसे छन्नी में रख लेंगे। और यहाँ पर 200 ग्राम paneer है, इन्हें मैंने एक एक इंच के क्यूब में कट करके रख लिया है। तो सबसे पहले इन्हें हम तल करके निकाल लेंगे। तो हल्का सा गोल्डन ब्राउन हो गया ये। अब इसे हम तुरंत ही निकाल लेंगे और पानी में डुबो करके रख देना है। तो इससे paneer सॉफ्ट बनी रहती है। और ये थोड़ा सा ज़्यादा ही कलर आ गया इसमें, आप हल्का सा फ्राई कीजिए। तेल ज़्यादा गर्म थी तो ये थोड़ा ज़्यादा फ्राई हो चुका है। अब उसी जो बची हुई तेल है उसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज, दस बारह लहसुन की कलियाँ और कुछ खड़े मसाले डाले हैं। दो तेज़पत्ती है, एक चक्रफूल, एक बड़ी इलायची और दो दालचीनी के टुकड़े हैं, दो जावित्री का टुकड़ा, तीन चार लौंग है यहाँ पर और पांच काली मिर्च है। तो जो भी मसाले आप कम ज़्यादा करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। और आप अगर अभी नहीं डालना चाहते हैं तो बाद में भी इसे डाल सकते हैं, जब हम सब्ज़ी फ्राई करेंगे उस समय। चार मीडियम साइज़ के टमाटर हैं, इन्हें मैंने रफली काट लिया है। तो सारे मसालों को हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे और इन्हें कवर कर देंगे ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो लगभग चार मिनट के बाद में देखिए मसाले अच्छे से भून चुके हैं और टमाटर और प्याज बहुत ही सॉफ्ट हो चुकी है। इसे मैंने एक बार बीच में और चेक कर लिया था। तो अब इसे ठंडा होने देंगे और जैसे ही ये ठंडा हो जाए इसका हमें पेस्ट बनाना है। अब जो पालक हमने डुबा करके रखा था उसे भी मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका हमें फाइन पेस्ट बनाना है। तो एक बार में जितना भी पालक आ सकता है उतना हम डाल लेंगे और इसे पी, पीस लेंगे। तो देखिए पालक का पेस्ट बन करके तैयार है। अब इसी जार में हम टमाटर और प्याज भी डाल देंगे और इसे भी पीस लेंगे। अब यहाँ पर मैंने चार टेबल स्पून तेल डाला है। जैसे ही तेल गर्म हो जाए इसमें हम एक चम्मच भर के जीरा डाल देंगे और जो मसाला हमने पीस करके रखा था टमाटर और प्याज वाला उसे भी इसी में डाल देंगे।
और तीन चार मिनट के लिए इसे भून लेंगे। अब इसी में एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च और एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च है। सारे मसालों को हम भून लेंगे जब तक कि इसमें से तेल अलग ना हो जाए। यहाँ पर घर की मलाई थी तो ये तीन चम्मच मैंने यहाँ पर लिया है इसे। पानी डाल करके थोड़ा सा फेंट लिया है। इसे भी इसी में डाल देंगे और भून लेंगे साथ में ही। तो देखिए अब मसालों से तेल अलग होना स्टार्ट हो चुका है। तो मसाले बहुत अच्छी तरह से भून चुकी है। अब यहीं पर हम पालक वाला पेस्ट डाल देंगे। तो बहुत ही प्यारा सा कलर आया है इसका, देखिए, हर एकदम ग्रीन कलर। जार में थोड़ा सा पानी डाल करके इसे भी हम इसी में डाल देंगे और सारे मसालों को अच्छे से भून लेंगे पालक के पेस्ट के साथ में। तो इसे आप कंटिन्यू इस तरह से चलाते रहिए और ढक दीजिए, क्योंकि पालक का जो पेस्ट है वो बहुत ज़्यादा छींटे मारती है। अब यहाँ पर हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे या दो छोटा चम्मच, एक चम्मच कसूरी मेथी है, इसे हम हाथ से क्रश कर करेंगे और इस तरह से डाल देंगे। एक चम्मच गरम मसाला का पाउडर है, सारे मसाले मिक्स कर देंगे। और ग्रेवी आपको जितना गाढ़ा या पतला रखना है उसके हिसाब से आप यहाँ पर पानी डाल दीजिए। और तो मैं इसे रोटी या पराठे के साथ में सर्व करने वाली हूँ, तो बहुत ज़्यादा पानी का यूज़ यहाँ पर मैंने नहीं किया है। लगभग एक गिलास जितना पानी यहाँ पर मैंने डाला है पेस्ट के साथ में। और तो देखिए अब सब्जी में उबाल आनी शुरू हो चुकी है। अब यहीं पर हमने जो पनीर भिगो करके रखा था उसे भी इसी में डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए इसे उबाल लेंगे ताकि जो ग्रेवी और मसालों का टेस्ट है वो पनीर के अंदर अच्छे से समा जाए। तो सब्ज़ी हमारी बन करके तैयार है, गैस को हम बंद कर लेंगे। और 50 ग्राम जितना पनीर यहाँ पर मैंने बचा करके रखा था कच्चा, उसे इस तरह से ग्रेट करके डाल देंगे। तो इससे इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसे भी इसी में मिक्स कर लेंगे। अब अब अगर आप चाहें तो यहाँ पर एक उबाल और ले सकते हैं पनीर घिस के डालने के बाद में। और मैं तो इसे ऐसे ही रख रही हूँ। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनी है हमारी। तो अगर आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री कृष्णा।